दोस्तों, alexander selkirk सोलह सौ छिहत्तर में पैदा हुए थे और उन्होंने सत्रह सौ चार से सत्रह सौ नौ तक एक वीरान टापू पर अपनी जिंदगी बिताई। Alexander हुआन फर्नांडिस आइलैंड्स पे अपनी स्वेच्छा से रुके थे क्योंकि जिस जहाज पे वो आए थे वो उन्हें यात्रा करने की स्थिति में नहीं लगा था और उसने अपने कैप्टन थॉमस स्टार्डलिंग को भी रुक के उस जहाज को ठीक करने को कहा, लेकिन वो नहीं माने। alexander एक मोची का लड़का था और स्कॉटलैंड में सोलह सौ छिहत्तर में पैदा हुआ था। उसका बचपन लड़ाई झगड़े में बीता और उसे चर्च कमेटी ने अपने पास बुलाया था, लेकिन वो उनके सामने नहीं जा सका क्योंकि वो एक जहाज में कहीं जा चुका था। सत्रह सौ तीन में alexander ने एक्सप्लोरर विलियम डैम्पियर को ज्वाइन किया जो दक्षिण प्रशांत महासागर में जा रहे थे। ग्यारह सितंबर को ये जहाज आयरलैंड से निकला और उसके पास एक सरकारी चिट्ठी थी कि वो अपने दुश्मन देशों के जहाज पे हमला कर सकता था क्योंकि उस वक्त england और स्पेन में युद्ध चल रहा था। विलियम डैम्पियर सेंट जॉर्ज के कैप्टन थे और alexander इसके साथ ही एक और शिप संक पोर्ट्स में सेलिंग मास्टर के तौर पे काम करने लगा जिसके कैप्टन थॉमस स्टार्डलिंग थे। सत्रह सौ चार में केप हॉर्न के आसपास इनकी लड़ाई एक फ्रेंच जहाज सेंट जोसेफ से हुई, लेकिन वो भागने में सफल रहे। इसके बाद इन्होंने पनामा के एक सोने की खदान वाले शहर पर हमला किया, लेकिन असफल रहे। इसके बाद इन लोगों ने एक स्पेनिश व्यापारी जहाज को कब्जे में लिया, लेकिन डैम्पियर ने उसमें से सिर्फ वाइन, ब्रांडी, चीनी और आटा ही लिया और उसे छोड़ दिया। सत्रह सौ चार में थॉमस स्टार्डलिंग ने विलियम डैम्पियर का साथ छोड़ने की सोची और अपने जहाज को लेकर वो अलग हो गया। सितंबर सत्रह सौ चार को थॉमस ने अपने इस जहाज को हुआन फर्नांडिस के टापू पर रोका जो चिली से छह सौ सत्तर किलोमीटर दूर था। हुआन फर्नांडिस पे रुकने की वजह थी ताजा पानी की सप्लाई और जहाज को रिपेयर करना। alexander ने कहा कि वो इस जहाज में आगे तभी जाएगा जब वो लोग इसे रिपेयर कर लेंगे, अन्यथा वो टापू पे ही रहना पसंद करेगा। ये सुनकर थॉमस ने उसे एक बंदूक, एक तलवार, एक चाकू, पकाने के लिए एक पतीला, बाइबल, एक बिस्तर और उसके कपड़े दे दिए। alexander को लगा कि उसका डिसीजन गलत है तो उसने वापस जहाज पर जाने की इच्छा जताई, लेकिन थॉमस ने उसे साथ ले जाने से मना कर दिया। शुरुआत में alexander टापू के तट पर ही रहा और जीने के लिए लॉबस्टर्स खाता रहा। इस दौरान उसे अकेलेपन और पश्चाताप सताता रहा। तट पर मेटिंग सीजन्स के दौरान हजारों सी लॉयंस के शोर की वजह से वो टापू के अंदरूनी क्षेत्र में चला गया, जो उसकी बाकी जिंदगी के लिए अच्छा हुआ। टापू के अंदर उसे जंगली बकरियां मिल गईं जिनका वो दूध और मीट के लिए इस्तेमाल करने लगा।
उसे शलगम और बंद गोभी के पेड़ भी मिल गए और साथ ही उसे काली मिर्च के पेड़ भी मिल गए थे। इन सब के मिलने से उसके खाने में वैरायटी और स्वाद दोनों आ गए थे। वो अपनी बंदूक का इस्तेमाल बकरियों को मारने के लिए करता और चाकू से उनका चमड़ा उतार लेता था। गोलियां खत्म हो जाने के बाद उसे बकरियों को हाथ से पकड़ना पड़ा और एक बार एक बकरी का पीछा करते हुए वो फिसल के एक चट्टान से नीचे आ गिरा और लगभग एक दिन तक वहीं पड़ा रहा। असल में जब वो गिरा तो बकरी उसके नीचे आ गई और उसे बचा लिया था। मोची का लड़का होना अब उसके काम आया और उसने बकरियों के चमड़े से अपने कपड़े बनाए। वो अपने खाली समय में बाइबल पढ़ता रहता और उसे ही अच्छा लगता था। इस दौरान दो बार टापू पे जहाज आके रुके, लेकिन दुर्भाग्य से वो दोनों ही स्पेनिश जहाज थे और अगर वो पकड़ा जाता तो उसका बहुत बुरा हाल होता। एक बार तो एक स्पेनिश जहाज के नाविकों ने उसे देख लिया और उसका पीछा करते हुए टापू पे काफी अंदर तक आ गए। लक उसके साथ थी क्योंकि जिस पेड़ पे वो छुप के बैठा था उसी के नीचे एक स्पेनिश सैनिक ने मूत्र विसर्जन किया और उसके बाद वो लोग वापस अपने जहाज पे चले गए। alexander का इंतजार दो फरवरी सत्रह सौ नौ को तब खत्म हुआ जब ड्यूक और डचेस नाम के दो इंग्लिश जहाज उस टापू पर पहुंचे। आश्चर्य की बात यह थी कि इसमें से एक जहाज की कप्तानी विलियम डैम्पियर कर रहे थे, जिसे मई सत्रह सौ चार में थॉमस स्टाडलिंग ने छोड़ दिया था। alexander ने दौड़ के तीन बकरियों को पकड़ा और नाविकों के लिए मीट बनाया जो स्कर्वी नामक बीमारी से जूझ रहे थे। alexander के बारे में जानकारी होने पे उसे उस जहाज का सेकंड मेट बना दिया गया। इसके बाद alexander ने बड़ी बहादुरी से काम किया और उसने उसी जहाज पे दुनिया का चक्कर भी लगाया। एक अक्टूबर सत्रह सौ ग्यारह को वो england वापस पहुंचा और उसे एक हीरो का दर्जा दिया गया और उस पर बहुत सी किताबें और आर्टिकल लिखे गए और उसकी जिंदगी आराम से बीतने लगी। उसे आज के जमाने के लगभग एक लाख बीस हजार पाउंड मिले जो उसके लूटे गए जहाजों से थे। लेकिन लंदन में वो ज्यादा दिन तक शराफत की जिंदगी नहीं जी पाया और वापस लड़ाई झगड़ा करने लगा। सत्रह सौ बीस से पहले उसने रॉयल नेवी ज्वाइन कर ली और उसी दौरान उसने एक विधवा से शादी भी कर ली। वो एक जहाज पे मास्टर्स मेट का काम करने लगा जिसे अफ्रीका के पश्चिमी इलाके में तैनात किया गया था। तेरह दिसंबर सत्रह सौ इक्कीस को alexander की मौत हो गई। वो येलो फीवर से पीड़ित था और उसे जल समाधि दे दी गई। सत्रह सौ उन्नीस में डैनियल डिफो ने एक किताब लिखी, the life and the surprising adventures of Robinson Crusoe, जो कि alexander की जिंदगी से ली गई थी और इस किताब ने उसे अमर कर दिया। दो हज़ार बारह में वॉल्ट डिज्नी ने Selkirk the real Robinson Crusoe film बनाई, जिसे उरुग्वे में बनाया गया था। ग्यारह दिसंबर अठारह सौ पचासी को alexander selkirk का तांबे का पुतला उसके पुश्तैनी घर के बाहर लगाया गया। अठारह सौ उनहत्तर को हुआन फर्नांडिस आइलैंड्स पे भी एक तांबे का टैबलेट लगाया गया, जिसमें उसे असली robinson crusoe करार दिया गया। जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को चिली के राष्ट्रपति ने उस island का नाम alexander selkirk island रख दिया। अपनी इच्छा शक्ति से alexander ने अकेले ही चार साल चार महीने उस टापू पर बिताए और बहुत सी किताबों, कविताओं और फिल्मों का कारण बने। सैतालीस साल की छोटी आयु में उनका देहांत हो जाना हम सबके लिए दुख की बात है। धन्यवाद। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे अगले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ। नमस्कार।